हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं वीआईपी इंडस्ट्रीज़ इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का स्टैंडअलोन रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट वो रिजल्ट्स के अंदर करोड़्स में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के रिजल्ट्स को कंपेयर करने वाले हैं। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर four hundred twenty nine point nine four crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी की ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो भाई इस कंपनी का कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर purchase of stock in trade and अलग अलग एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर 440 करोड़ रुपीस का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर देखने जाओगे तो जिस प्रकार से इनकम घटी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी कम होते हुए नजर आ जाता है। बाकी यार इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद इस कंपनी ने इस क्वार्टर में 11.34 करोड़ रुपीस का लॉस जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी प्रॉफिटेबल थी, जो यहाँ पर से कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आती हुई नजर आ जाती है। और पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर भी कंपनी प्रॉफिट में थी, जो भी यहाँ पर कंपनी लॉस में आती हुई नजर आ जाती है। कंपनी का ओवरऑल ये जो लॉस हुआ है ना, वो कंपनी के लिए बहुत ही बड़ा नेगेटिव यहाँ पर साबित होने वाला है। ये आप लोगों के सामने स्टैंडअलोन रिजल्ट का यहाँ पर मैं व्यू दिखा रहा हूँ। आप लोग कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोग देखने जाओगे ना, कंसोलिडेटेड रिजल्ट मतलब इस कंपनी की सब्सिडरी कंपनी एंड वो सारी चीज़ों से भी कंपेयर करें तो वहाँ पर भी कंपनी ने लॉस ही जनरेट किया है इस क्वार्टर में, ठीक है। तो ओवरऑल इस कंपनी का जो रिजल्ट है वो इस क्वार्टर के अंदर बहुत ही ज़्यादा खराब देखने को मिल रहा है। इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर की भी बात कर लेते हैं। ईपीएस यहाँ पर देखने को मिल जाता है zero point seven nine rupees का, minus zero point seven nine rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले तेजी से खराब होता हुआ नजर आ जाता है। ओवरऑल मेरे हिसाब से तो भाई वीआईपी इंडस्ट्रीज इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टेड हो आप लोग, यहाँ पर ऑलरेडी पैसा लगा कर रखा हुआ है, तो आप लोगों को सलाह ये रहेगी प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को बुक करके चलो। बाकी यार ये जो सेगमेंट है ना वो यहाँ पर आने वाले समय में शुरू से थोड़ा थोड़ा करके ग्रो होगा, पर मेरे को ऐसा लगता है कि यार वीआईपी इंडस्ट्री के अंदर आप लोगों का जो मल्टी बैगर आप लोग रिटर्न सोच रहे हो ना कि भाई आप लोगों का पैसा दस एक्स या पंद्रह एक्स, मतलब आप लोगों का मल्टीपल टाइम यहाँ पर पैसा बनेगा, तो वो चीज़ यहाँ पर मिसिंग देखने को मिल रही है। मेरी पर्सनल सलाह ये है कि भाई इस कंपनी के अंदर आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट ना ही करो तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। बाकी आप लोग जो इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टेड हो और प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को बुक करके चलो। जो आप लोगों ने इस कंपनी के शेयर में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है तो आप लोग यहाँ पर मिनिमम क्वांटिटी के साथ होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो, बाकी ज़्यादा पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी ये कंपनी क्या काम करती है तो आप लोगों को बता दो, ये ट्रैवल एंड टूरिज्म के यहाँ पर बैग्स बनाने का एंड अलग अलग यहाँ पर उसके रिलेटेड प्रोडक्ट्स बनाने के बाद बेचने का कामकाज करती है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। इस रिजल्ट को देखते हुए कंपनी के शेयर में गिरावट आने की पॉसिबिलिटीज बहुत ज़्यादा है, ठीक है।